हेलो बच्चों बच्चों आप सभी का मेरे चैनल पर स्वागत है। मैं आज आपको पांचवा पाठ दोहे के कुछ इंपॉर्टेंट question answer समझा रही हूँ। यदि आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। आपकी किताब के दूसरे पाठों के वीडियो भी मेरे चैनल पर मिल जाएंगे, आप प्ले लिस्ट में जाकर देख सकते हो। तो चलो मैं शुरू करती हूँ। पहला प्रश्न है, कैसे व्यक्ति को पछताना पड़ता है? पछताना मतलब रिग्रेट करना पड़ता है। तो इसका उत्तर देखिए, जो व्यक्ति बिना सोच विचार कर काम करता है, जो पर्सन बिना सोच विचार कर, बिना थिंकिंग के काम करता है, ऐसे व्यक्ति को पछताना पड़ता है। दूसरा प्रश्न देखिए, चंदन के पेड़ पर सांप का विष क्यों नहीं फैलता? विष मतलब जहर। तो इसका उत्तर है, क्योंकि चंदन के पेड़ उत्तम प्रकृति के होते हैं। उत्तम प्रकृति मतलब अच्छे होते हैं। तीसरा प्रश्न देखिए, विद्या को धन क्यों कहा गया है? इसका उत्तर देखिए, क्योंकि विद्या उद्यम, उद्यम मतलब हार्डवर्क या मेहनत करके प्राप्त की जाती है, क्योंकि वो खरीदी नहीं जाती है, वो हार्ड वर्क करके ही प्राप्त की जाती है, इसीलिए विद्या को धन कहा गया है। चौथा प्रश्न देखिए, कबीर अपने द्वार से किसे भूखा नहीं जाने देना चाहते? द्वार का मतलब होता है दरवाजा। तो इसका उत्तर है, कबीर अपने द्वार से किसी साधु और अतिथि को, अतिथि मतलब गेस्ट को भूखा नहीं जाने देना चाहते। देखो बच्चों, इस दोहे में जो साधु आया है तो शब्द आया है साधु से मतलब कबीर का अतिथि से है, गेस्ट से है। तो इसीलिए मैंने उत्तर में दोनों दिया है, मैंने साधु भी दिया है और अतिथि भी दिया है, क्योंकि अगर हमारे दरवाजे पे कोई साधु आएगा तो भी हमें उसे भोजन कराना चाहिए, और अगर हमारे दरवाजे पर कोई अतिथि आ जाए, कोई भी गेस्ट आ जाए हमारे घर पे, तो उसे भी हमें भोजन कराना चाहिए। इसीलिए मैंने दोनों ही दिया है, साधु भी दिया है और अतिथि भी दिया है। पांचवा क्वेश्चन देखिए, जग में किसकी हंसी होती है? जग मतलब संसार में। तो इसका उत्तर है, जो व्यक्ति बिना सोच विचार कर काम करता है और असफल होता है, असफल मतलब जो सक्सेस नहीं होता, फेल हो जाता है, ऐसे व्यक्ति की संसार में हंसी होती है। अगला प्रश्न देखिए, कुसंग किनका कुछ नहीं बिगाड़ सकता? कुसंग का मतलब होता है बुरी संगति, बैड कंपनी। तो इसका उत्तर देखिए, कुसंग उत्तम प्रकृति, उत्तम प्रकृति मतलब अच्छे स्वभाव वाले व्यक्ति, सज्जन व्यक्ति, तो उत्तम प्रकृति वाले व्यक्तियों का कुछ नहीं बिगाड़ सकता है। इसी बात को रहीमदास जी ने चंदन के पेड़ का और सांप के एग्जाम्पल से समझाया था ना, कि चंदन के पेड़ पर सांप घूमते रहते हैं पर चंदन की खुशबू कम नहीं होती है।
अब अगला प्रश्न देखिए, सातवां, हीरा बड़ा क्यों है? हीरा मतलब डायमंड। तो इसका उत्तर है क्योंकि वह अपनी कीमत स्वयं नहीं बताता है। वो कीमत मतलब कॉस्ट, वो अपनी कॉस्ट खुद नहीं बताता है। सब लोगों को पता है कि हीरा कितना कीमती है, कितना महंगा है। अब आठवां प्रश्न देखिए, तुलसीदास जी प्रेम और धन में से किसे महत्व देते हैं? तो इसका उत्तर देखिए, तुलसीदास जी प्रेम और धन, धन मतलब पैसा, में से प्रेम को महत्व देते हैं। ठीक है, अब अब आगे देखिए, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दो दो वाक्यों में लिखिए, मतलब दो दो सेंटेंस में लिखने हैं। तो पहला प्रश्न देखिए, कबीर कितने धन से संतुष्ट रहने वाले व्यक्ति हैं? धन मतलब पैसा, संतुष्ट मतलब सेटिस्फाइड, उनको कितना धन चाहिए मतलब। तो इसका उत्तर है कबीर उतना ही धन और अन्न, अन्न मतलब खाने का अन्न से संतुष्ट रहने वाले व्यक्ति हैं जिसमें उनके परिवार का गुजारा हो जाए और उनके दरवाजे से कोई अतिथि और साधु भूखा ना जाए। दूसरा प्रश्न देखिए, कबीर सोच समझकर कार्य करने की सीख क्यों देते हैं? तो इसका उत्तर देखिए, कबीर सोच समझकर कार्य मतलब काम होता है, कबीर सोच समझकर कार्य करने की सीख इसलिए देते हैं क्योंकि सोच समझकर किया गया काम ही सफल होता है और काम सफल होने पर कोई हमारी हंसी भी नहीं उड़ाता। तीसरा प्रश्न देखिए, उत्तम प्रकृति के लोगों की क्या विशेषता होती है? उत्तम प्रकृति मतलब good good person, good nature वाले लोग। तो इसका उत्तर देखिए, उत्तम प्रकृति के लोग बुरे लोगों के साथ रहकर भी अपनी अच्छाई नहीं छोड़ते। बुरी संगति मतलब बैड कंपनी का उन पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता। चौथा प्रश्न देखिए, रहीम किनको बड़ा मानते हैं? तो इसका उत्तर देखिए, रहीम दास जी ऐसे व्यक्तियों को बड़ा मानते हैं जो स्वयं की बड़ाई या प्रशंसा नहीं करते। अब इसी बात को उन्होंने हीरे के एग्जाम्पल से समझाया था। देखो कि हीरा अपनी तारीफ खुद नहीं करता, सब लोगों को पता है हीरा कितना कीमती है। पांचवा प्रश्न देखिए, तुलसीदास जी सच्चा स्वागत, स्वागत मतलब वेलकम किसे मानते हैं? तो इसका उत्तर देखिए, तुलसीदास जी सच्चा स्वागत प्रेम के व्यवहार को मानते हैं। वे सच्चा स्वागत उसी को मानते हैं जिसमें मेहमान के साथ मतलब गेस्ट के साथ प्रेम पूर्वक व्यवहार किया जाए। देखो इस दोहे में तुलसीदास जी ने बताया है कि हमें ये नहीं देखना है कि किसके पास कितना पैसा है, हमें उनके घर जाना चाहिए, ऐसा नहीं देखना है। हमें सिर्फ ये देखना है कि यदि हम किसी के घर जा रहे हैं तो वे हमारे साथ कैसा व्यवहार करते हैं, क्या वे हमसे प्रेम से बात करते हैं या नहीं करते हैं, सिर्फ यही देखना चाहिए। ठीक है, आशा करती हूँ बच्चों आपको ये सारे प्रश्न उत्तर समझ में आ गए होंगे। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए। धन्यवाद।